नमस्कार दोस्तो मैं अनुराग आप लोग देख रहे हैं पॉम टॉय अनुराग योट्यूब चैनल दोस्तो इस कैनल पर मैं एक बार और आया हुआ हूँ तो मैं दुबारा विजिट किया हूँ इसलिए क्योंकि मेरे पास जो लेबरा डॉर है आपने देखा था उसका मेटि इसलिए मैंने इसी एस्टड को सेलेक्ट किया था अपने फीमेल के लिए तो मेरी फीमेल को भी आप देख सकते हूँ लेबराड और वो भी काफी ब्यूटिफुल है तो मैं 100 किलोमीटर अपने घर से आया यहां पे अपने फीमेल डॉग को मेट करवाने के लिए तो सबसे पहले तो मैं अपने चैनल पे आसा कैनल के ओनर को लब भया को तबसे पहले तो वेलकम करता हूँ आप सभी वीवर्स के लिए और यहां पे जितने भी इस्टड डॉग है मैं आपको सबसे मिलवाओंगा तो सबसे पहले मैं लब भया को अपने चैनल पे इंटोडिउस करव लाइन के ऐसे और इनका रिजल्ट भी बहुत अच्छा है तो सबसे पहले तो इसका रिजल्ट काफी मतब जितने बार मैंने देखा है मतब साथ आठ पपी तो आराम से आ जाते हैं और पपी काफी खूबसूरत है इस बार तो आपको रिजल्ट दिखने के लिए मिल और लब बया का आपको नमबर भी मिल जाएगा वीडियो में तो वीडियो में आप लोग बने रहे चलिए सबसे पहले जो सबसे खूबसूरत यहां पे मेल है देखिए यह आप देख सकते हो कि कितना प्यारा इसका हैड साइज देखिए आप देखिए इसका हैड़ साइज काफी खुबसूरत है यहाँ पर मेल इसी मेल से मेरी फीमेल लेबराडॉर का मेटिंग हुआ है तो यहाँ पर आप देखिए यह सबसे पहला था इसका नाम क्या है इसका नाम डोडो है यह अभी धाई सल का हुआ अच्छा इसको आपने कहां से लिया था इसे मुझे इसे मैं देली से लिया था मैं आठ महीने का था जब यह काफी खुबसूरत है अगर इस तरह का इस्टर्ड हो तो पपी काफी अच्छे होंगे और लोगों के पास भी काफी अच्छे डॉग्स ही मिलेंगे तो अगर जिनके पास अच्छे बजट हैं तो आप लोग रप्टेट जग भी भी आपको अच्छा दिखने के लिए मिलेगा चलिए अब मैं आपको बहुत ही खुबसूरत ब्लैक जर्म सेपट से मिलवाना चाहता हूं देखिए इसका हाइट आप लोग मैच कर सकते हो मेरे कमर के बराबर आ रहा है देखिए अब दोस्तों इसका जो नाम है वो सेड जिसमें सेवन मेल थे एट में और एक में टेन विल्कुल सही है अगर मेल को अच्छे तरीके से रखा जाए और मतब रिक्वाइट तरीके से मेटिंग दिया जाए तो पपी का जो लीटर साइज है वो भी काफी अच्छा रहता है और पपी भी हेल्दी रहते हैं तो यह था वो उसी का है डोडो का है देख सकते हो मातरी अभी 11 मंत का है अभी 11 मंत का है और आप इसकी खुबसूरती देख सकते हो कितना गजब का है देख सकते हो आपको यहाँ पर दिखाए पर रहा होगा कि अभी कितना एक्टिव है कितना मस्त आपको दिख रहा है तो और इसका न तो काफी अच्छा है चलिए हम इससे अच्छे भी रिजल्ट है लेकिन ये फैमिली में था उनसे नहीं रह पाया तो ये फिर मेरे पास आया बहुत ही बर यहां ख्यार अभी तो ये 11 मंत का है तो साथ आठ मंत और लगेंगे इसके मतलब पूरा रिजल्ट दिखने में अभी तो टाइम है आप कोई भी डॉग ले रहे हो तो बेसिकली लाइक जर्मन से पड़ भी है तो दो साल आपको वेट करना होगा ओरिजिनल लिजल्ट के लिए लोग चार-पांच महिने में बोलते हैं तो कैसा दिख रहा है तो उसमें वह इसा ही दिखता है खैर चलिए हम नेक्स्ट ब्रीड देखते हैं रॉट्वाइलर आप देखिए कितना खतरनाक देख रहा है इसका फेस देखिए लेकिन है बहुत यह सांथ कोई भी यहां पर अग्रेसिव नहीं है चलिए इनके बारे म हम कुछ पूछते हैं नर से इसका नाम नबाब हुआ यह अभी देर साल का है और इसने इसका अभी तक मैसी स्टार्ट में इस टार्ट अबष जी तो काफी मतल्istor से ही अच्छा यह देने लग गया है खेर तो फिमेल पर भी डिपेंड करता है लेकिन मिनिमम रिजल्ट फाइब सिक्स यह होते हैं अच्छा फिर तो सही है पांच मार्च को वह एक साल का होगा तो उसका पपी है वो तो वहां पर आप देख सकते हो कितना कतर नाक है यह दिखने से कितना है लग रहा है लेकिन बहुत जादा फ्रेंडली अग्रेसिव भी आई इसके जितने पाप होते हैं मैं देखाया सारे अग्रेसिव कोई नहीं होता है कोई भी अग्रेसिव और मुझे आग्रेसिव पसंदी नहीं है वेल्ट बिल्कुव जो वैसे तो बहुत टाम पे यह खूल रहा है घुम रहा है तो सब फ्री हो जाता है और डॉक को बांद के रखना नहीं चाहिए डॉक बंदे बंते बंते वह एग्रेसिव होता है बिल्कुल सही अगर आप दिन पर बांद के रखोगे तो उसका इनरजी स्टॉक रहेगा तो वह गलत हरकत करेगा ही करेगा तो पंजाब में इसका ब्रीडिंग सेलिंग पर्चेजिंग इलीगल हो चुका है तो पंजाब के लोगों के लिए तो ये डॉग एक तरीके से अभी आपने तच किया नहीं बिल्कुल तो मतलब यह लोगों पर डिपेंड करता है लेकिन बहुत सारे कंट्री में भी बेंड है इंडिया में भी कुछ जगा पर बेंड हो गया है लेकिन इससे जो पार्टिकुलरली डॉग लवर है उनको पता है कि डॉग का जो नेचर है वो ओनर पर डिपेंड करता है रखने वालों पर करता है तो खैर इस पर तो मैं कुछ कहाना नहीं चाहूँआ कि यह कोट का मेटर है खैर देख सकते हों कि यह इसने कुछ किया नहीं है इतना इसका फेस आप देखे कितना गजब का है देख सकते हो यह दिखने में इतना है लेकिन बहुत ज़्यादा फैंडली है अगर आपके आसपास में या फिर आपके नौरं में यह डॉग है तो इसके बीहेवियर के बारे में आप लोग कमेंड करके बताएं कि इसका क्या विछवियर आप लोगों ने देखा है तो यह एक छोटा सा वीडियो आपने यहां पे देख लिया और सारे डॉक्ष का मैंने आपको पिक्चर और अपने फिमेल का भी पिक्चर मैंने दिखा दिया खैर चलिए इस झाल झाल